जहें दोस्तों श्वागय अठाप का हमारी टुक्षने एलनी बिद्रगेश लोग आज हम लोग सीटेट की महामर्याथन क्लास में तीम बिश्यों की सिच्छन पढ़ेंगे जहां पर पर्यावरन सिच्छन हिंदे सिच्छन और गरे सिच्छन इन तीनों प्रश्णों की जो सी है यह माने रखता है उससे ज्यादा कि प्रश्णी क्यों सही है तो आजए हम लोग मिलकर इलनी बिद्रगेश पर इन सभी क्लासियों की जो सिरीज है उससे त्यार करते हैं वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा लेकिन आप इस वीडियो के अंधर तक बने रहेंगे तो आपके सामने पहला प्रश्णी यह लाँए दर्गेश की जोनपुर जनपत से चलती है उत्तर प्रदेश के और यह क्लास प्रदेन आप लोग इसी टाइम पर लाइब देख पाएंगे तो बिने देरी कि हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्णी की पहले प्रश्णी की तर सब्सक्राइब होंगे सभी को एकदम साप साप नजार आ रहा होगा पहला जो प्रश्ण है वह कहां से वह है पर्यावरण से यहां सभी लोग लाइब देखते रहें यहां पर है कि पर्यावरण अध्यान जिसे एविएस कहते हैं सीटेट में पूछा जा चुका है कि एविए और कि पर्यावण अध्यान तो अब पर्यावरण अध्यान के जो अंगरेजी होती है वही उस्तार करना चाहती है है कि वायू में भाहर हो होता सबसे पहले कौन देखता है। तो जो लोग इस वीडियो को जोड़ रहे हैं, सबसे पहला काम लाइप करें। और अपने सभी साथी मित्रों को शेयर जरू कर दें चलिए अब हम लोग भी एके करके पशने की तरफ देखते हैं देखे क्या रहा है खाली उल्टा बीकर पानी की सत्था के उपर रखे और उससे नीचे डेखे लिए जी यहां जैसे हमने यहां पर बीकर में पानी ले लिया क्या क्या इसमें बीकर में पानी ले लिया अब जैसे यहां पर कोई ग्लास ले ले और इस ग्लास में क्या करें हम लोग इस ग्लास में एक छोटा सा कागज टोड़ा डाल दे अब फिर इस ग्लास को पलड़ दिया जाए और फिर इसको पानी में डाला जाए और डालने के ब पानी के अंदर इस ग्लास को डाल देते हैं तो वहां पर यह कपड़ा जो होता है हवा की वज़े से पानी अंदर नहीं जा पाता बीकर में घुच जाता है इस प्रकार यह उत्तर आपका शही हो गया आगे देखते हैं इस्ट्रा के माध्यम से जूस किचना यहां पर नहीं हो यहां पर यहां पर यह बात शिद्ध नहीं हो पाती है आगे देखेंगे दो भरेवेt गुबारे को एक चट्से बाते और सामेवश्ता में ले जाए मतरral से 1 अस वे यहां पर छड़ लें पिर इस दो भरे गुबारे लें उन्हें क्या करे सामे वें बाढ़ देंम बाढ़ रखले वisu अब्वार कि फोड़ के जबाब पूरी तरह से अब ढेनादे कि है अगरे बढ़ रहा हूँ और वीडियो को लाइव देख रहे हैं विडियो से जादा जया एक और छार दिया है उने सभी रहे आप सभी लोग कर ले ठीक है मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रष्ण की तरफ करते हैं और यह देखते हैं का अधिकांस बच्चे स्वांस और सांस लेने की बीच अंतर को नहीं समझ पाते हैं ऐसा किसलिए होता है जो साथी वे इलनी विद्रगेश पर वीडियो को लाइब देख रहे हैं वे सबी साथी कमेंट करके इस दिये के प्रष्ण का जवाब करता है सब्यों अधिकर सब्याइब जबन देखे लाइब देख आए बताईए फटाफ़र कमेंट करें किस प्रेश्ट का उत्तर क्या होगा कि सब्सक्राइब करें करें और के जवाब देखे आपको उत्तर जरूर देना चाहिए गलत हो या सही हो आप सभी को जबाब होगा कि दिखे यहां पर चिछ चा की कच्छा में प्राया बहुत कि अनुसासन हिंता रहती है इसलिए और यहां पर अपर पता कच्छा जो और वह आनुसासित नहीं होनी चाहिए फिर कहा रहा है विद्ध्यार्थी परष्ण को सही तरीके से नहीं समझ सके यह इसका सबसे सही अंसर होगा इसका उत्तर क्या होगा एसका सही जवाब होगा मतलब जितने लोगों ने दियेगे प्रश्ण का उत्तर ए बताया है उन सभी के प्रश्ण के जवाब पूरी तरीके से सही है अच्छी बात आप लोग याद रखेगा कि जो क्लास की सिचका है नर है इसका यहाँ पर कोई भी मतलब नहीं है मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्ण के तरफ यहाँ सा आप लोग जानते रहेगा कि दियेगे जो प्रश्ण का उपिक्त विकल्फ होगा ए होगा जैसे मैं जब तत्यों को पढ़ाता हूँ मैं ब्याक्ष्या जादा करता हूँ मैं ब्याक्ष्या करने पर बल देता हूँ पता क्यों वेकि ब्याक्ष्या ही वेकि प्रश्ण तो आपको किसी भी प्रक्टिसेट खरी देंगे तो आपको कहीं ने कहीं यह प्रश्ण ऐसे मिल अगला प्रशन आपको साहँ दिख रहा होगा और यह इलनीबिद्रगेश के Facebook पेज और यह इलनीबिद्रगेश के YouTube चैनल पर आप लाइब देख रहे हैं देखें रेत और नमक रेत और नमक के मिस्क्रण को अलग करने के लिए प्रक्रियाओं को निम्लिकित चार प्रक्रम मे किसका उप्योग किया जाना चाहिए जितने लोग इस वीडियो को लाइप देख रहे हैं सबी लोग फटाफट कम्मेंच करेंगे comment करके जब आप देंगे जी हाँ, जित्तिलों इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं, सबसे पहले, सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, और दूसरी बात है, आप वीडियो को सेर जरू करें, बिद्या माइक कसा में सभी लिए वीडियो को लाइक करने के बाद सभी मित्रों को सभी ग्रूपों में स से डर के एक बार अगर पूरी क्लास आप पढ़ेंगे तो फिर आपको यह पता हो जाएगा आप इस प्लेटफॉर्म से कितना बहता रंग से क्वालिफाई होंगे आई यह मैं यहां पर अगर हमने रेट को यहां पर पानी में मिलाके रख दिया तो इसमें सबसे पहला काम क्या करना होता है इसलिंए भारे है नीचे बहते हैं इस में परलते हैं निश्तार्ण करना क्या हुग्ठ ऑढ़ेंकि प्रकित्या फिर होता है इसका निश्यंदन लिखते चलेगा निश्यंदन मने चानना या फिल्टर करना इसको कहते है चानना या फिल्टर करना लिख लीजिएगा इसको चानना या फिल्टर करना कहते हैं फिर होता है वास्पन मने इसमें क्या होता है रेत और नमक में से वास्पन की प्रक्रिया में होने व तो आप इस प्रश्ण का उत्तर आराम से सही कर पाते और सीटेट में अगर आपने पूरी क्लास पढ़ा है तो सीटेट आराम से पास हो जाएंगे इस बाती गरेंटी है आप पहले से जानते हैं हमारे प्लेटफॉर्म से सीटेट कोई फेल नहीं होता इसका यही कारण है कि मैं तत्यों को पूर्ण रुपेन ब्याक्ठ्या करता हूँ मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्ण की तरफ यहां तक किसी कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं क्लास बेसक लंबी हो लेकिन सेलेक्शन वाली क्लास हो ताइम पास वाली क्लास नहीं हो जल के वास्ने पर्योता नहीं की प्रक्रिया को वाश्पन कहते हैं ठीक है मैं आगे बढ़ रहा हूँ मैंने चारों को बता दिया इनकी ब्याक्ठ्या सबसे ज़्यादा जरूरी होती है पर अगला प्रश्ण आपके सामने साथ आपको दिख रहा होगा डिस्प्ले पे जुज़ाना आप लाएब पानी में फिट 메ंट करें यह कि जो प्रामठी में किताबे चलती हैं रहाँगा यह के प्याद्य पूछाए सब्सक्राइब बताइब लोग किताबे चलती है परयावरण की उनका नाम क्या है तो जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं सबी लोग फटाफट कमेंड करें और कमेंड करके दियेंगे प्रश्ण का जवाब दें भाईया सभी लोग फटाफट कमेंट करो कमेंट करके जबाब दो मेरा उद्देश क्या है कि आपको सेलेक्शन तक ले जाना और उसमें आप लोग को भी अपना बेश्ट देना होगा अगर आप चाहते हैं कि अब सेलेक्शन के लिए पढ़े तो वीडियो को लाइक को सेर कर दे अन्य लोगों के पास पहुँचे ठीक है आस पास के नाम से जाना जाता है देखिए यहां पर पानी को रंगहित करना यहां पर कोई अपसन नहीं होगा फिर कह रहा है कि पानी में म वरतन करना भी नहीं होगा मतलब यहां पर यह भी गलत यहां पर देखिए क्या होगा कि हलके निलंवित अब ढबर्व्यों को औशादित करने के लिए यहां पर क्या होगास फिटकिरी से पानी में जो ऑसुदियांं होती जिसे और शादन कहते हैं मैंने उपर पढ़ाया था यह सब दमाने रखता हैं सब्सक्राइब के लिए उबालना पड़ता है यहां पर उबालना पड़ता है या इसमें चूना मिला देते हैं इसमें क्या करते हैं चूना मिला देते हैं किसमें चूना तो चूना मिलाने की बात करता है तो इसको बालना करता है ठीक अब आगे बढ़ते हैं कि पानी में मौझूद रोगाणू को खत्म करने के लिए क्लोरीन की गोलियों को क्यों करते हैं कठोर जल को मिर्दल जन बदलने के लिए चूना का यूज करते हैं या तो पानी कुबाल देते हैं लेकिन हलके निलंबे जो अपद्रों को आउशादित करने के लिए उसमें फिटकिरी मिलाए जाती है इसलिए दियेगे प्रशनका जो सबसे उत्प्यक्त विकल्प होगा वह वाब देंगे साथे साथ इस वीडियो को सेयर जरूर करेंगे मेरी क्लास आपको समझे में आ रहे या नहीं यह भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएंगे हाँ यह प्रीविये सेयर की प्रशना है ठीक है मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रशन की तरफ चली अगला प्रशना आपके सामने है यह भी मैंने पढ़ाया है यहाँ पर इक प्रशना आया है भारत तोलो को को पराय ज्यादा मास पेशियां और बोडी मास बनानी का सकता होती है इस उद्देश के लिए उन्हें ऐसा आहर लेनी का सकता होती है जो किस चीजों से भर सबी लोग फड़ाफट कमेंड करें अनुप जी ने सही बताया डी टूओ को भारी जल कहते हैं डी टूओ को भारी जल करते हैं सबी लोग फड़ाफट कमेंड करके बताईएगा ठीक है डी टूओ को भारी जल कहते हैं ठोस जल कहते हैं इसे ठोस जल कहते हैं इसे भारी जल कहते हैं ठीक है चलिए यहां पर आप लोग को बताना है जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जब आप जबाब देते हैं तो आपकी धड़ा खुलती है प्रिश्णों को कैसे सॉल्व करना है तो मैंने आपको कई बर बताया प्रोटीन तो का निर्माड होता है वसा से मोटापा इससे क्या होता है मोटापा कर्पोहड्रेट से उर्जा विटामिन से रोग से लड़ने की छक्ति ठीक है तो यहां पर दिये गए जो प्रिश्ण का उप्युक्त जो दिकल्फ होगा वह एस का राइट एंसर होगा ए दिये गे प्रिश करके आप हमसे पूछ सकते हैं वैसे मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्ण की तरफ ठीक है कि अगला प्रश्ण आपके सामने साथ आपको दिखाई दे रहा होगा खादर शिंखला की संकलपना को पढ़ाते समय विद्यार्थियों को अधिक्तम भागेदारी कि दिखिए ध्यान से सब्दाली को जरूर पढ़ना चाहिए सीटेट का के लिए निमिकित में से कौन सी सिच्छण व्यू रचना सबसे प्रभावी होगी सभी लोग फड़ा फट कमेंट करें डेली क्लास के लिए आप सभी लोग टेलीग्राम को जोइन कर ले जो डिस्किप् क्लास चलेकी उस्क लाच के लिए भी आप लुक जुडए रहेएक को कि ये प्रदिन क्लास साम साथ बज़े से स्टार्ट होती है लरनी बिद्वर्गे लग्यूशपरर साटे आठ बज़े सवीरी और जुनियर के लिए टिग है अ सबयों में वीडों कोशेर कर दें लाइक अच्छा वसा से भी उर्जया मिलती है और करभाइडर से भी चलिए यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर होगा जीवों के प्लेकार्ड बनाना और विद्यार्थियों के शमों को विभिन खाद शिंखलाओं को सोचते हुए उन्हें विवस्तित करने के लिए कहना क्योंकि यहाँ यहाँ पर पूछा है कि विद्यार्थियों की अधिकतम भाग्यदारी कैसे होगी यहाँ पर जो सब्थ पूछा गया है उस सब्थ को भी हमें समझना पड़ेगा उस सब्थ को Бियं जानना पड़ेगा honor को अने उसमें ज्ठासों में यहाँ खलतकाली लेकिन यहां पर क्या कर रहा है कि खाद सिंखला को पढ़ाते समय कौन सी सिच्छन व्यूह रचना सबसे ज्यादा प्रभावी होगी इसलिए यहां पर जीओं को प्लेकाड यह बहुती मज़ेदार है प्लेकाड को मैंने कल पढ़ाया था और समझाया भी था बद्यार्तियों के समय को विभीन खाद सिंखलाओं को सोचते हुए ने विवस्तित करने के लिए कहना मतलब दिएगे प्रशन का जो सबसे सही उतर है वसी यहां पर राइट एंस हो रहे माने जितने लोगों ने दिये प्रशन का उतरसी बताया है उन सभी के जवाब सही है और आप लोग गर ऐसे प्रशनों का जवाब देते रहेंगे यकिने आप सीटेट के अच्छे दावेदार है माने सीटेट क्वालिफाई हो जाएंगे अगर आप रेगुलर क्लास में रह प्रशन को पढ़ा और जवाब दिया कुछ लोग कहते हैं मैं इसका जवाब नहीं लुकूंगा लेकिन जबाब जबाब देते हैं उसका सबसे बड़ा फायदा को यह मिलता है कि हम कितने कम समय में अपना उतर दिये ठीक है सभी लोग फड़ा फट कमेंड करें और उनलेंग क्लास के लिए आप 6306344367 पर वाटसेप करके घर बैठे ऑनलाइन नोट्स ऑनलाइन क्लास प्राप्ट कर सकते हैं बते क्या होगा कि मचली घर एक क्यूरियम में हावा वाला पंप क्यूं रखा जाता है अपने प् है जो लोग इस वीडियो को लाप ड़्याद दे कि सभी लोग वालाफ करने कैसाफ परस्ती का सही जबाब दे आप लोग में कि आप लोग सभीर जबाल दिया करिए चाए गलती क्यों गलत यहीं तोड़ी नहीं आपका जो हlette देने सब्सक्री है वह बाहर आपर आक है है यह कि मचली गर एक्यूरियम को सुभा बढ़ाने के लिए जी नहीं पानी को साप करने के लिए जली पौधों का अधिक्तम कारबंडा करने के जी नहीं पानी में अधिक से अधिक ऑक्सीजन घूल सके पानी क्या हो जो पानी है उसमें अधिक से अधिक ऑक्सीजन घूल सके इसके लिए जो मचली गवर होता है उसमें हवा वाला पंप लगाते हैं यह बात आप लोग को जानते रहा न चाहिए अगर मैं कहूं कि मच्छणियां जो सांस कैसे लेती हैं कैसे जिवित रहती हैं ठीक है यह बात भी आप लोग कमेंट करके बताईएगा ठीक है मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले प्रश्न की तरफ अराम से पढ़िए मैं आपको ब्याक्ठ्या करके पताऊंगा वीडियो के क्लास के आंते तक बने रहेएगा अगर आपको सलेक्शन के लिए पढ़ना है त अंजली अंजली की सहेली दातों में 6 से बचने के लिए चार तरीके अपनाती है चार तरीके आप ध्यान से पढ़िए और आप प्रश्न का जबाब दीजिए आपके पास 30 सेकेंड है अब यह देखते हैं 30 सेकेंड पढ़ने के बाद सबसे पहले प्रश्न का जबाब कौन सबी लोग फटाफट कमेंट करें जितने लोग वीडियो को लाइब देखना चाहा रहें देखें सेलेक्शन के लिए पढ़ा करिए और अपने महनस से पढ़ा करिए यकीन हैं आप सफल जरूर होंगे जिस आप सब लोग प्रश्न का जबाब देते हैं मुझे इस बात का त देखें तो कहना पड़िया रहा है कि लायखों से जरूर करिएगा अ साथ करिए इस दिन में दो बार करना चिमेरे दात ओ ऐसे भी वाइट हैं तो दिन मेंकर करते शुबह साम ब्रेश करते हैं तो कहीं ने कहीं हमारे नाथ साफ रहेंगे फिर की इन्यमील कम नहुश के लि दिन कम होने से दाथ नहीं बचेगा इसलिए हाँ पर इसका कोई मात्र नहीं ठीक फिर आगे बढ़ते हैं मिठाई चॉकलेट और कारवन डाय आकसाइड युक्त पे पदार्थ न ले देखिए मिठाई कम खाईए चॉकलेट तुम्हें खाता ही नहीं कारवन डाय युक्त पे 10 अउन सभी के जबाव पूरी तरRR है प्रस्ण की तरह कोई दिखकत कि旗ो कोई समस्या हो तो आप सकते हैं नहीं यह घूरत अगला प्रस्ट ध्यान से दिखेगा और आप लोग फटाफट कमेंड करें और कमेंड करके बताइएगा जो दात बाहर निकलने पर पहनता है उसे वैसीच कहते हैं न ब्रेसीच कहते हैं कि यहां यहां भी देहां किएगा नीची देएगल वे नारय का धहन कीजिए और यक्स में कौन सा जूर रखा जाएगा सभी लोग फटाफट कमेंड करें जो वीडियो को लाइब 292 जड़िfilm हैं यह कमेंड करके देए प्रस्ट नकाड़ का झेवाब दें कि इसे प्रिष्ट न का जवाब आपको देना चाहिए ज़िए गलत ही क्यों न हो है ज़िए इसका आसान तरीका है एकदम हलूगा देखिए यह कहरा जमीन मैंने जमीन में रहने हो गया अप पानी में मतलब बावत जमीन में भी रह रहा हो पानी हो और अंडा भी दर रहता है पानी में भी रहता है और अंडा भी देता है कि बताइए तो कहेंगे मचली जमीन पर नहीं रहती सार्क जमीन पर नहीं रहता सार्पमीन ये भी नहीं रहता मगर मच जमीन पर भी रहता है पानी में भी रहता है और अंडा भी देता है इसलिए यहाँ पर दिये गए सबसे सही और उप्रिक्त जो बिकल्ब होगा वह अपका क्या होगा वह यहाँ पर एसका राइट एंसर होगा एसका शही जबाब होगा ठीक किसी कोई दिक्कत कोई समस्या और कमेंट करके पूछ सकते हैं और नहीं है तो इस वीडियो को अपने सभी साथी में तरह तक पहुचा दीजेगा मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रेश्ट की तरह कॉंसेट क्लियर हुआ कुछ डाउट है तो पूछ लेजिए भाई नि मैं आगे बढ़ इसका मतलब भी कह रहा है कि वाज जमीन में भी रहता हो वह पानी में भी रहता हो और अंडा भी देता हो ठीक है तो वह कौन सा जीव है तो वह भाई मगर मच है क्रकोडायल चलिए यह यह पर्यावरण का को आखरी कोश्चन है इसके बाद हम लोग गणी सिच्छण पढ़ पेड़ पौधे और जू जन्तूं दोनों में मिलता है कि सभी लोग फटाफट कमेंड करें कमेंड करके बताएं कौन से ऐसा चीज है जो जीवों के अंदर भी मिलता है और पेड़ पौधों के अंदर भी मिलता है जो लोग लाइव है वो सभी लोग फटाफट कमेंड करें और कमेंट करके बताएं कौन से ऐसी चीजे हैं जो दोनों के अंदर मिलती है सबी लोग फटाफट कमेंट करें और डेली क्लास के लिए इसके बाद सीडिपी क्लास होगी उसके लिए आप दुर्गेश सरसच करके e-learning भी दुर्गेश पर जुड़े रहे कुछ दूसरे के भी सारे भोजण होते हैं जो परजीवी होते हैं इसलिए गलत हो जाएगा प्रजनन और भोजन प्रजन तो है भोजन बनाना तो मनुस भोजजन नहीं बना सकता फिर प्रजनन और अंकुरन ठीक यहां पर ब्रिद्धी और प्रजनन यह यूग में ऐसा है जो दोनों में मिलता है यह यूग में कहां है दोनों में मिलता है भोजन बनाना ठीक और उसमें क्या करना साक्राइब बृद्धि यृद्ध्ध प्रिभृ पोधों पाई जाती है जो जन तुमें बृद्धि दॉद्धा प्रिजिंगे और वहाये आ पर 10 का राइट एंसbelों होगा डीस का सही जवाब होगा तो क्या आप लोग को समझ में आ गया जित्ते लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं तो जो लोग आप बायो से होंगे क्योंकि मैं तो आर्ट सेक्षन का स्टूडेंट रहा हूं फिर PCM रहा हूं तो वहां पर आप लोग को पता होना चाहिए कि पेड़ पौधे प्रजिनियंद कई प्रकार से करते हैं अगर आपको कोई टाइप्स पता हो तो टाइप्स की प्र लोजन नहीं बना सकते हैं तो बजिए प्रजिन के प्रजिन के प्रकार कितने प्रकार को होते हैं कि आगे बड़ाओं के प्रश्ण की तरफ देखे अब यहां से पार्यावन की स्रीश खतम हो गई अब आपके यहां से हिंदी सिच्छन को पूरा साथ क्लास पढ़ना चाहते हैं एक हिंदी सिच्छन एक ऐसा अमैट पैड़व है जहांसे आपके परिच्छां में प्राया प्रश्ण आते हैं तो इसमें कितने एसे लोग है जो मैं पढ़ना चाहते हैं क्वाटाफट कमेंड करके बताएं और। आप लोग वीडियो को शेर जरू करदैं इसके बाद मैं सिछढण है Woah पीर हिंदी सिछणध विए तो सब लोग विडियो को लाइक करें और अपने सभी साथी मित्रों को सेर कर दे वीडियो और अपने फेस्बूक पे डाल दें वार्सेप पे डाल दें स्टेटस लगा दें चलिए अब हम लोग क्या करेंगे यहां से पढ़ने जा रहे हैं मैथ से च्छड़ी क्लास ठीक है और यहां पर एक ऑनलाइन नंबर दिया गए इस पर कॉल करके वार्सेप आपको दिखाए दे अरहोगा वीलों फटा फट कमेंड करें और बताएं कि दी गई आकरती शामान आकार के दी जो आत्रती थी चलिए इसको हम लोग हल करते हैं और हल करने के बाद जानने का प्रयास करते हैं लोग फटाफट कमेंड करके बताएं कैसे आप लोगों इतने जल्दी लगाली है हमसे भी तेज यहां लोग दो देखे की अगर एक का छत्र पल निकालना है तो एक तो असी में पांच का भाग दे देंगे तो पांतियां पंद्र चतिस तहां पर क्या होगा एक वर्ग का चित्रफल बराबर कितना हो जाएगा एश्कौार होता है भुजा स्कौार यहां पर स्कौार जहां पर 26 दिखेंगे बराबर एश्कौार तो ए बराबर एबराबर कॉणी में 36 यह भर राबर चेसे परिमाब बराबर भुजा गुड़े चार क्या करेंगे चार कर देंगे तो एक का निकलेगा लेकिन यहां पर कितनी भुजा होगी आये देखते है एक यहां से एक बुझा देखें एक दो कितनी विजा वो और भाह होाई तो क्या करेंगे एक если 20 20 बड़ाबर बाहतर कितनी होंगी 22 देखें कैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नव, दस, ग्यारत, कुल बारा भुजा है तो यहाँ पर क्या होगा, 72 से मी, माने दिये गए प्रशन का जो उत्तर होगा, वो 72 से मी, राइट एंस्वर है आप सभी को समझ में आ गया, जो वीडियो को लाइव गया है, जर आ अप प्रताफर कमेंट करें कि आ आप लोग को समझ में आ गया, अगर आ गया तो वाइप कमेंट करें नहीं या तो यन्ज कमेंट करें, यह विवकि मैं आपको तब तक पढ़ाऊंगा जब तक आपके concept होगा यह वीडियो आपकी फिस्बूप पेज लेनी बिद्रगेश यूटूब चैनल इलेनी बिद्रगेश पर लाइब चल लिए दिखें भिन्नों का योग भिन्नों का योग पढ़ाते समय स्रीश शिंग द्वारा यह देखा गया कि निम्नेखित प्रकार की तूटी बहुता मतलब बच्चे क्या करते हैं तूटी करते से यह आपे दो चार लिख दिया और पांतीनाट जिए यह आप दस लिख दिया तो आप जरा बताइए यह दो दूना चार लिख दिया फिर तीन यह दो स्रुटी का नाम है कि कि दिये पश्ट मेंशें उप्शारात्मक किया होगा बच्चे का जो उप्शारात्मक काम होगा वह क्या होगा कि कि सबी फड आफट कमेंट करें है जिटे ने लोग इस वीडियो को लाइप देख रहे हैं तो बताई से भी लो आओ चलीए लेसर मैसे यहाँ पर नहीं होगा क्यों यूद्पया की बात होती जह तो पांती वह पंद्रा होता यह तो पांतीन आट होता मतलब वहां पे लेसर की दिक्ठत नहीं मतलब यह गलत है अब आगे दिखिए विद्यार्टियों को मेहनद करने की सब्सक्राइब भी करेंगे तभी तो गल्ती सुधारे नहीं है और गल्ती करेगा अब इसमें सही बीकल्प क्या हो सकता है जादतर लोग भी बता रहे हैं यह बी को देखते हैं समान भिन्रों की योग की संख्वालपनाक असपष्ट करने के लिए कि चित्रात्मप प्ति रूप । देंगे बाद में शकल के सवाल करने और बाद मुरे क्या कराना समान प्रकार के जो शवाल है उसका भ्यास कराना मतलब जितने लोग उने प्र्श्न का उत्तर भी बताया था उनके जबाव सही है न जितने लोग प्रश्न की तरफ कोई दिक्कत किसी को तो सकता है कि अधिके आई ये क्लासे जॉनपूर से चलती है और टेडी का लिगेट के पास इलेर्नी बिद्रगिस जॉनपूर में ओनिंग क्लास के लिए मोबाइल नंबर दिया गया है और ये भी नंबर ये मेरा विक्तिकत नंबर है प्रशन आपको दिख रहा होगा एक ठोस आकरती दिखाया गया है और ये घनी बाक से ब्लॉक है जिसकी प्रतियक भुजा एक सेंगी की है तो कुल ब्लॉक की संख्या क्या हो बताई इससे भी लोग फटाफ़र कमेंट कर गया चलिए अनुप जी आप जबाब देते रहें बाकी लोग तो भैया अब बताई यह सब्लों फटाफ़र कमेंट करके भी लोग फटाफ़र जबाब दीजे यार देखें यहां पर कितना है एक दो तीन हो गया यहां पूरी लाइन तीन तीन की हो गई फिर यहां पर यह भी लाइन तीन तीन की है अब इधर से देखते हैं यह लाइन कितनी है फिर एक दो तीन चार पाँ अगर केवल इतना दिखता तो तीन गुड़े पांच हो जाता लेकि यहां भी भी है एक दो तीन चार पाँच यहां पर कितना है एक दो तीन चार पाँच तो हमें क्या दिखा एक दो तीन चार पाँच तो यहां पर यह हो जाएगा पाँच एक दो तीन गुड़े तीन यहां भी पाँच है है कि गुड़े पांच ज conju पंद्रबचे कि एक बचेव प्रशना था है यह पर ज्याद़ा बन गया यह चार थक होता तब सस्क्त होता ते ग्यक्त यहां पे 72 को आप लोग क्या कर लेजिए 75 कर लिए चार इसमें किदर से दिख रहा किसी को कि चार किसी किसी दिख रहा है कि चार दुखें दिखने ही रही है के यहां से तब तो पांच है इस लाइन में फाज है और इस लाइन में तीन है तो पांच है और यहां पर एक दो तीन है और यहाँ पर एक लायं कितनी हो गई lumps थूयह तक हो गए 155 30 फिर 15 फिर 15 15 कितने हो गया डाउट कोई कि कि क्लेर गुंडेव को लाइप देखरें सबलों वाटाप्ट करें क्या हुआ 75 हुआ मैं आगे बड़त रहों के पैस्ट कीतरफ कि यहां पर आपके सामने प्रस्टन दिखाई दे रहा है कि सभी लोग फड़ा फड़ कमेंड करें और कमेंड करके जवाबते हैं कि प्राष्टी पाड़ चरिया रूप एक हमाने एंसी अब 2005 कि यह मानती है कि गणित में चिंतन और तरकण का एक तरीका सामिल होता है इस द्रिष्टिकोंड को किसके दोरा प्राप्त किया जा सकता है कि सभी लोग फड़ा फड़ कमेंड करें और कमेंड करके दिखाएं बता हैं सवालों के जवाब दें अगर मैं थोड़ा तेज कराऊंगा तो आपको दिक्क्त यह होगी कि बहुत सब्सक्राइब तरीका आपको समझ में नहीं आएगा बेसक आप में नंबर आप कॉंश्च को जादा ट्रेस कर पाएंगे लेकिन आपको वह नहीं कर पाएंगे जिसके लिए आप लगाता है कि मेंट करके दिखते हैं अब लोग तो एक कांश सुनते हैं दूसरे कांश से निकाल देखते हैं कि राष्टी पाड़ चरिया कि रूप रेखा कि विद्यार्थियों को बिशेएस कोचिंग देना जी नहीं कोचिंग की बात नहीं करता फिर बहुत सवाल का कारपत्रक देना जी ने इनके उपर काम का बोज नहीं डालना कि सभी पाट पुस्तक का पूरा लेखन करना अब किसी के नाते पूरी किता भी पूरा लिख जाए यह भी गलत है फिर यहां पर अब आपको पता देल गया सही उत्तर क्या है खोजबीन उपागं का प्रियोकर मन ऐसा काम करना ताकि बच्चे उसमें खोजबीन करें बच्चे संकलपनाह, उन्हें वास्तिक जीवन से जोड़ना विद्यार्थ्यों को भी चर्शा में सामिल करना ताकि गो ठीक हैं तो यहां पर जो विद्यार्थियं है उनको चर्चा में शामिल करना उनके विवक्त के आजादी देना इसलिए आप पर दिये के प्रश्ण का यह सही उत्तर होगा यह दिये के प्रश्ण का राइट एंस्वर होगा किलियर किसी कुई डाउट आगे बत्र रहा हूं अगले प्रश्ण की तरफ वीडियो को फटाफट आप लोग सेर कर देंसे जितने लोग शेयर नहीं किया है सबी लोग फटा फट कमेंट करके यहां पर एक छोड़ा सा प्रश्ण दिया गया है कि साथ आपको दिखाई दे रहा होगा कि द्यांस आप लोग देखेगा कि जो लोग वीडियो को लाइफ देख रहे हैं फटा फट कमेंट करें कि रिजू एक गतिश्ववेदी विद्या सिच्छारती है उसकी सिच्छ का नेहा है उनका अधिगम सहली को समझाते हुए उनकी गुड़न की संकलपना को असपश्ट करने के लिए उन्हें किस ब्यूरचना का चैन करना चाहिए सभी लोग फटा फट कमेंट करें और कमेंट करके दिए कि प्रश्ण का जवाब दें प्रश्ण की स्कीन सोट ले ले ताकि मैं आगे बढ़ो सभी लोग को जबाब देना है जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं जब आप शभी को देना है कि सभी लोग फटा पर कमेंट करें करें कि जी अब वीडियो फेस्बुक पे चलना डेली डेली क्लास की लिंक आपको टेलीग्राम पे मिलेगी और टेलीग्राम पे दुर्गेशर सर्च करके इलने भी दुर्गेश्ट पर लाइब चलती है और इसके बाद साड़े आठ बजे से सिड़ी पीछ लेगी ठीक है आई यहां पर ध्यान से देखते हैं कुछ लोग सी बता रहे हैं दिखिए यहां पर कह रहा है कि कटवा गिंती तो कटवा गिंती से भी सीखा जा सकता है ठीक है लेक सब्सक्राद बुद्धी है इसका मतलब कि वह नई सीख पारी ध्रिद्र इस तरह से गिंती करने में वह साथ समझनप है फिर दो तीन आदि के गुड़ज प्राप्त करने के लिए दो अलग लग रंग वाले मोतियों धागे का परयोग करना है कि तो यहां पर यह भी गलत और यह भी गलत सभी पहाडों को याद करने भर्ल से और यह बिदेना है कि अधिक professor की रेखा ऊफर शे बिन्दों को गिन जाते यहां पर यह हो गया कि यह लाइन हो गए दो गया तो कहेंगे किये वेस। कि री compliance पर दीखिए इन वसक्रव existed kdi wine आज कि दो सब्सक्राइब फिर यहां पर दो हता है थे दो दुना दो तंतर दो क्या जा ऍॉंपना को अस्पस्ट करते हैं जैसे बच्व को करते हैं जैसे जब आते हैं कि क्या हो जाएगा विछ क्यूंदों करते हैं am प्रश्ण में एक सब्दावली का प्रयोग क्या है गति शम्वेदी जुसे चार्ती वह क्या है गति शम्वेदी है ठिक, याद रखेगा आप लोग, अब एक प्रस्णार्य कटवा गिंती, यह संख्या रेखा पर होता है, यह कटवा गिंती क्या होती है, यह संख्या रेखा पर होता है, यह कच्छा अच्छा कि अगर आपने NCRT पढ़े होगी, NCRT, जितने लोग वीडियो को लाइट देखने अगर NCRT, क्लास 6 की पढ़े होंगे, मैथ, तो आपको हाँ पर यह बिधी आपको मिली होगी, इसे कटवा बिधी के नाम से जानते हैं, यह भी गुड़ा जैसे आप पर एक दो बिंदू गए, दो एक का दो, दो दूना चार, 2, 3, 6, 2, 4, इसका मतलब क्या हो गया, 2, 4, 6, 8, माने दो गुड़े, 4, 8, माने बार-बार जोड़ने के प्रिक्रिया, गुड़ा कहलाती है, तो कटवा गिंती से हो पाती है, यह कच्छा अच्छा के NCRT, मैं आपको मिल जाएगा, मैं आपको पर प्रश्ण की तरफ, यहाँ पर एक प्रश्ण दिया गया है, कि कच्छा 2 में, अब एकस का प्रियोग निम्रिखित में सहायता नहीं करता, सभी लोग फटाफट कमेंड करें, कि अब एकस किसकी सहायता नहीं करता, बताई सभी लोग फटाफट कमेंड करके, कच्छा 2 की बात हो रही है, कि बच्पर में आपने देखा होगा इस तरह से होता है इस तरह से क्या होते हैं इस तरह से क्या होगा इसका क्या होगा इसमें से क्या नहीं होगा यहाँ पर नहीं बताना है तीन है और एक नहीं है देखिए अब essentials में क्या होगा असत्थान इमान के महत्वार्ण को समझ सकते हैं अब जैसे जहां पर अभएकस नहीं होता लोग उन्गुलियों का Power PERht जहां पर अभएकस नहीं पर लोग उन्गियों काप्रियों करते हैं ठीक कormuş फिर कहता है सब्डों में दी कई संक्ष Consult समान संक्षने में बीना तोड़ी करना यहां पर बचपने करते हैं के सब्डों में दी गई संख्या को समान संख्याक लिखने के लिए जैसे जहां पर दे दिया जाए की पांच तो जब्वरी ने कि लड़का भी इसको सब्द में लिखे पांच तो यह इसका काम नहीं है यह अब एक कसा काम नहीं है इसलिए आप दिये प्रश्ण का उत्तर जो गलत है वही सही एक यह पर गलत पूछा मतलब दिये राइट एंसर होगा अब एक अस्थानी माने सुझता ग्याद कर सकते हैं गण्णा में सुझता की जा सकती है लेकिन सब्दों में संख्यांक को लिखने के संब्द में इसका प्रयोग नहीं किया जा सकता ठीक है मैं आगे बढ़ रहा हूं एक छोटा सा प्रश्चन है और हलूबा प्रस्चन है आपको कमेड करके बताना है निम्न कित्में से किस विभाजन में से उससे अधिक होगा है कि आप 176 को आप तीन से विभाजिद करें तगर हम आपते दो तो तीन पचे पंद्र लो तीन अठे चोबीस दो यहाँ पे दो मानि किसको अगर भाजित किया जाए तो सेस उससे अधिक होगा मानि दो से अधिक किसमें दो से अधिक सेस बचेगा सभी लोग फटाफट कमेंड करें कमेंड करके जबाब दें यह क्लास प्रदिन इलनीबी दुर्गेश पर साथ बज़े लाइब चलती है जिसका नॉटिविकेशन आपको केवल टेलीगराम पर मिलेगा जहां पर दुर्गेश सर्च करके इलनीबी दुर्गेश से जुड़ सकते हैं ओनलिंग क्लास के लिए 63063-44367 पर जुड़ सकते हैं ठीक है सभी लोग फटाफट कमेंड करें और जब आप देखे हो अब देखे इसको गर भाइध करेंगे तो सेस्फल क्या है गहारा साथ एक आठ पांच तेरह है तीन चोकि बारह है है कि सब्चहतर आतर को तीन जबाहिब करें क्या है आएगा कि आ प्मस्त पांच साथ-पांच-द बारक 13 मने यहां पर भाग भाग देंगे से सपल कितना बचेगा तीन बचेवでख देंगे ये पूरा कट जाएगा भी यह किससे इससे जादा दो सधीक तो दो सधीक के वल बेकल्प नंबर तीन में बचया इसलिए इस प्रश्ण का उत्तर जो है वह सीज का राइट एंसवर है कि सीज का सई जवाब है क्लियर कोई डाउट किसी को कोई समस्या किसी को देखिए आप सेलेक्शन के लिए पढ़ रहे हैं अगर आपको लग रहा है कि मैं आप जो चीज़े पढ़ा रहा हूं जो चीज़े ब्याट चलिए हमने हैं कौन सा अबिकल्प यहां पर सज़िए हम जानते हैं सो सेमी बराबर एक मीटर इसलिए क्या हो जाएगा यह पांच मीटर और यह पचास मीटर और एक कीमी बराबर एक कीमी बराबर एक हजार मीटर तो पांच कीमी में कितना हो जाएगा 5000 मीटर तो कुल योग कर दिजिए 5000 मीटर प्लस 50 मीटर प्लस 5 मीटर बराबर कितना होगा यहाँ पर दियेगे प्रश्निका सबसे सही उत्तर क्या हो सभी लिग फटा फटा कमेंट करें के बता है कि सब्सक्राइब करें और कमेंट करें जवाब दें जो लोग वीडियो को लाइब देख रहें सबी लोग फटा फटा कमेंट करके जवाब दें चलिए आपको अस्पश्ट कर दे क्या होगा समझ में आगे सबको कोई ऐसा जिसको समझ में नाया हो बीस का सभी जवाब है रश्न को पढ़ें और उसका जवाब जल्दी से इलने विद्रग्यों पर सभी लोग जवाब दें जो लोग वीडियो को लाइब देख रहें सभी साथी मित्रों को शेयर कर दें रवी तक आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं कर दिजिए विद्धिया माई कसम सभी करना में सभी वीडियो को सबी सातीयों तो पूछ रहें किसी कि सभी लुग फट चकाम जबाब देजिए कि अर्व है हिसे प्रटापर कमेंड करें हिरु इस चलिए अगर आप नहीं बताएंगे तो भैई हम तो बताएंगे हमारा काम इ Whatever नहीं व सब्सक्री चलिए आप पैटन की पहचान करना उन्हें पूरा करना प्रात्मिक अस्तर पर गौनिक पाठ्ट चरिया का एक अनिवार हिश्चा है क्योंकि एक एक करके हम विकल्पों समझने का प्रयास करते हैं विद्यार्थियों को प्रत्योगी परिच्छाओं के लिए त्यार करना जी नहीं प्रात्मिक उस्तर पर विद्यार्थियों को प्रत्योगी परिच्छाओं के लिए त्यार नहीं करन संक्रियाओं को समझने में उसकी सहयता करता है फिर चौथा भी कल्प कहता है बिद्यार्थियों में स्रिजनात्मक्ता और करात्मक्त गुणों को बिख्षित करता है तो यहां पर सब्सक्रियाद को सबस्क्रियाद को प्रिछाएं अगला आएगा बिद्यार्थियों मतलब जैसे दिखेए यह वगया तीन चह नव बारा है कि अब इसके बार अगला क्या आएगा बताइए किया ऐगा यह एक पैटन गया अब पैटन क्या करेगा उनके सिजनाद मकता को बढ़ाएगा आझ संक्रिकाओं की लिए स्कवय को बताएगा और उने समझने में साहता करेगा मतलब जो विद्यारती हैं उनको हर प्रकार से पारंगत करेगा अब आप बते इसके बाद अगला क्या आएगा यह हो गई पैटर्न की पहचान करना अगला पैटर्न क्या होगा आपके अपने क्या किया आपके अंदर से जाजमक्ता का भी काश हुआ और आपके स वजमाया है वह कमेंट करके यन लिखे वेकि मेरा उद्देश आपको सेलेक्शन दिलाना है मेरा उद्देश आपको परिच्छा क्वालिफाई कराना है और मैं इस बाती गरिंटी लेता हूँ हर हाल में आप 90 प्लस स्कोर करेंगे जिया नब्बे प्लस कि ठीक है कि मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रस्ट की तरह सभी लोग वीडियो को सेयर कर देया इतनी दिखरिपा अगर आप लोग अगर आपको लगरी क्लास में बहतर पढ़ा रहा हूं तो सभी साथी को सेयर कर दीजिएगा चलिए यह गणि सिच्छन का आखरी प्रस्ण इसक ने प्रस्ट करके नहीं है सब्सक्राइब करके टाकी जो लोग इस वीडियो को लाइड देख रहे सबीलों फटाफर कमेंड करें और कमेंड करके जवाब दें कि मैं जिस मिए जितने लोग लाइप देख रहें जवाब तो दे सब लोग है चलिए मैं आपको असप牛 करगा यहां पे स्थानिम N यह तो कितनी संख्या यह 16 लगे बाद 1234 संक्याइब फिर प्लस का निसान 6 कितना जीरो दो जीरो फिर इसको जोड़ देजेए प्राशन का उत्तर सब्सक्राइब अब मैं पढ़ने चलना हूं इसके बाद जो अगली सीरीज है वह हिंदी पेड़ागोगी को पढ़ना चाहते हैं फटाफट कमेंट करके जबाब दें कितने लोग वीडियो को सेर करना चाहते हैं अब फट्र फट्र कमेंट करें कम काती pson दो पूचा दीलट अब लोग यार इतना दो कर सकते हैं मतलब ऐसा लगताय है कि और निसक्री हो जाते हैं यह इनसक्री मत हो यह बात को समझेए अभी सबी लोग वीडियो को सेर करिए क्या आप लोग हिंदी गो करें कर अदि हो अध से पढ़िए और इसके बाद CDP क्लास होगी साड़े आड़ बजे से लाइब इलनी भी दुर्गेश पर जिसका लिंक टेलिग्राम पर मिलेगा और मैं आपको बार-बार कहता हूँ टेलिग्राम पर आप दुर्गेश सर्च करके इलनी भी दुर्गेश से जुड़े जेर करने का पैसा नहीं लगता यार इतनी महनेस से आप लोग के लिए तयार की जाती है लेकिन आप लोग चलिए यह इलनी भी दुर्गेश क्लास है जोन पूर चलती है चलिए यहाँ पर देखिए दिया गया है आपके सामने प्रिश्ण है इस प्रिश्ण को देखने के बाद आपको हल करके बताना है और मैं आपको 30 सेकंड का समय देता हूँ देखता हूँ 30 सेकंड में सबसे पहले इसका जबाब कौन देता है सभी लोग फटाफ़र कमेंड करेंगे और कमेंड करके दियेगे प्रिश्ण का जबाब देंगे सभी लोग फटाफ़र पताईए देखिए सभी लोग जबाब ने देते सभी लोग घलने चलिए आईए आप लोग मत जबाब दीजे भाई हमारा काम है बताना आपको देखिए मंदीरा पहली कच्छा में पड़ती है और वो मुझे आम बहुत अच्छा लगता है मैं ठक गई आदी वाक्यों का प्रियोग करती है तो क्या है सभी लोग फटावर बताएं इसका मतलब मैं आपको एक बात बताओं मैंने हिंदे सिच्छन जो आप लोगो पढ़ाया प्रियोग करते है तो वो पूरी तरीके से ब्याकरण का प्रियोग करते है बेसक ब्याकरण का निग्यों ना जाने जैसे कहता है पापा पाच रुपया दो पापा टाफी लेते है ना मम्मी भूग लगी है मम्मी हमेश कूल नहीं जाएंगे तो जब वो करता क्रिया कर्म का प्रियोग करती है तो एकदम सही करती है माने किसी प्रकारियों गल्ती नहीं करते तो छोटे बच्चे बेसक उन्हे ब्याकरण का नियम ना पता हो लेकिन वह क्या करते हैं पूरी तरह से ब्याकरण का प्रियोग करते हैं यहां पर लिंग वचन किरिया आदिके दिश्च से वो क्या करते हैं? सर्वनाम का प्रियोम करते हैं अच्छे जर्वर है आप लोग बताईए सर्वनाम की से कहते हैं जित्वे विडियो को लाइफ देख रहे हैं सबी लोग फटाफ़ कमेंड करें यह कि वीडियो थोड़ा से लंबा होता जा रहा है बताईए भीया संग्या के अस्थान पर संध्या के अस्थान पर अन किसी सब्द को प्रियुक्त करना वो हम सर्वनाम कहते है ठीक है अब यहाँ पर अच्छे जरह बताई सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं सर्वनाम के कितने वेद होते हैं तो सर्वनाम के चुब रेधु होते हैं ठीक में अग बनमpero होगे पर्ष्ण की तरफ कि फूरुसवाचक शर्वनाफा संबंद वार निश्चर वार अनिश्चर वार्चक निवार चट प्रश्ण वार्चक यह सभी प्रिकार के बनमे प्रosa के प्रश्ण की तरफ अगला पर सामने साथ आपको दिखाई दे रहा होगा भासा अब बताइए क्या है इसमें से चार विकल्ब दिया गया है किसी एक विकल्ब को आचेन करिए भाशा कि सभी लोग फटापर कमेंट करके दिएगे पशने का जबाब दें और यहाँ पर ऑनलेंग क्लास के लिए दंबर पर वाट्सेप करके आप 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 अनलेंग क्लास अमने जाकर ले सकते हैं अगर यह ने लगत इस पर और यह मेरा विक्तिकत नंबर है इस पर भी आप वीडियो लेक्चर यह सभी चीज आप कहां से मिल जाएंगी अब बताइए भासा क्या है सभी लोग फटापर कमेंट करिए क्या होगा इसका नियमों के भासा नियमों की जानखरें नहीं निखाड़ती यह जी नहीं सेदों ब्याकर नियमों का जी नहीं यहाँ पर दिएग किलियर जोली वीडियो को लाइब देग रहें फटाफट कमेंट करें यहाँ पर सी वाले राइट एंस्वर है ठीक यह क्लासिक जोनपूर से चलती ही लाने भी दुर्गेश भासा की जो पाठेपुस्तकों का निर्मान करते समय सबसे कम महत्तपूर बिन्दू क्या है फटाफट कमेंट गरें बताएं भासा की जो पाटपुस तक है इसका निर्मान करते समय सबसे कम महत्तपुर्ण बिंदु क्या है बताईए सब लोग वड़ावर कमेंड करें पड़ेश का पड़ावर कमेंड करें भासा की पुस्थां कभी चेप्टर लाया है भासा भी प्र पढ़ाया है ग्याक्रिन इसल्दि न ने पाठो की संख्या जादा होनी चाहिए नहीं सबसे कम हत्पुण बिंदु क्या है यहाँ पर पाठो की संख्या क्यों क्यों कि यहाँ पर सबसे कम समय में महत्पुण पाठ पुस्तक की कम समय में अब अगर पाठ की संख्या ज्यादा होगी समय क्या होगा ज्यादा अगला प्रश्ण है एक से अधिक भासाओं का प्रियोग सब लोग फटाफट कमेंड करके बताएं जो लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं सभी लोग फटाफट बताएं एक से अधिक भासाओं का प्रियोग क्या है जो लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं स किसी भी एक भासा में निपूर्टा बादक है जी नहीं ऐसा तो कहीं नहीं है कच्छाई जटलताओं को बढ़ाता है अगर आप एक से अधिक भासा जाने के जटलोंगा जी नहीं बहुत अच्छा लगा आप सभी लोग जबाब दे रहे दिए प्रिश्ण का काफी अच्छा लग रहा है यह भी गलत सिच्चकों को गहन समस्य जी ने संग्यान अत्मक विकास में सायक होता है कि यह तंत्रिका विज्ञान और मनों विज्ञान का गध्यान शेत्र है इसे बालक द्वारा सूचना प्रसंस्करण भासा सीकना मस्तिष के विकास अन पहलूँ पर धान के मतलब सभी का जबाब सक्केर के सामने इस संदर में कौन सा कथन सही नहीं है माने जो गलत ह है वही सही है यहां पे आपको गलत प्रस्षम प्रिश्ण में नहीं दिया गया है कुछ लोग गलती करते हैं इस नहीं को ध्यान नहीं देते हैं और परिच्छा में गलती करके चले आते हैं अश्यां सभी लोग फटावट कमेंड करें जल्दी से जवाब दे प्रिश्ण कार है बताएं कि आड़ बच कर तीस बनटपर अगली क्लास है आपकी कुछी देर बाद अगली क्लास से इड़ी पी की शुरू होगी प्रामरी और जूनियर के लिए जी आप प्रामरी जूनियर भासा अर्जन भासा दिगम को प्रभावित करने वाला महत्वून कारक है तो यह बास सही है देखे भीया जो सांस्कित विवित्ता होती है हम कहते हैं अनेकता मेकता है हम एक ही देश में रहते हैं अलग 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 भासा अलग सांस्किति अलग अलग कल्चर तो यह से भासा भासा है अधिगम कभी व्यनुमात का शारा नहीं यह गलत है लिया जाता है भासा अरजन सहज और सभविक होता है जबकि भासा अधिगम प्रयास-पूर्ण होता है अच्छा एक प्षण आप लोग आप लोग का आ रहा है कि सर अप फाड़ करें जैसे मैं यह प्रस्थ आता मैं करता इसका विखल्भ तीसरा है जो गलत है वो तकिसे बाद अगले पर समय चल लए है तो क्या मेरे पढ़ाने का कोई औचित निकल दा ठीक है, जैसे मैं किया दिया कि यह प्रस्न का भीकल तीसरा है, यह कुछ लोग एसर फास करेंगे, इसका भीकल तीसरा है, आगे बढ़िए, फिर आगे हैं इस प्रस्ने को जल्दी से पढ़ कि बताइए क्या होगा, कुछ लोगों ने अपना उत्तर दिया, मैं कहूं इसका उ को समझे आप सेलेक्शन के करीब पहुचे इसलिए नहीं क्योंकि मुझे आता तम में ब्याक्षा करता हूं बाकी बहु सारी यूटूबर चैनल है वो क्योल प्रश्ण का उत्तर बता कर आगे बढ़ते हैं क्योंकि उन्हें उन्होंने तथ्यों को नहीं से चैनल से पढ़ रहा है जहां पर पूरे प्रश्ण की बिकल्ब की व्याक्षा की जारी क्यों सई और क्यों गरत है अगर ऐसा कोई चैनल मिल जा है तो मुझे मैसेज करके बाता दीजेगा जो सभी की तीन भी से ओका कोई अकेल पढ़ा है और सभी की ब्याख्यात्म कुरूप से बताए लाइब आकर चलिए एक बहुभासिक कच्छा में आप किससे सबसे कम भात्तों देंगे बहुभासी है तो कच्छा के जो बहुभासिक बहु सांस्कितिक संदर्विपती संविधर सिलत पनाना है जैसे आप किसी कच्छा में हिंडी के टीचर हैं आप पढ़ने गए वहाँ पर बात्तिक बहुभासिक की जिच्छा की भी बात कर लेंगे, यहाँ पर क्या होगी, समयसी कच्छा भी होगी, फिर आगे देखेंगे, कच्छा में विभिन प्रकार की समागरी से समरित दिवाता वरन है, और जो कच्छा होगी, उसमें बहुत साइब समीद्री समागरी मिलेगी, जैसे अलग-अलग संस् तो यहाँ पर यह भी शही है तो यहाँ पर यह बत पतार सबसे कम हत्तों किसको देंगे कि बच्चों को सीखाने दो दो भासा के मद्ध बिद्धमान समानता अंतर का बिचलेशन कैसे करें यह आपको कम इस पर क्या है बल नहीं देना है कि दो भासी है तो उनमें समानता क्या ह उनमें समान्ता क्या है ठीक है समान्ता समान्ता की बात हमें नहीं करना है हमें आप सेलेक्शन की बात करना है बच्चों के चैन की जैसे मैं पढ़ातों मैं क्या करता हूं मैं आपके सेलेक्शन की बात करता हूं मैं भी प्रश्ण की संख्या बढ़ा सकता हूं मैं भी आदे ग इलाने धुरगेश कियाती है जब तक मीरे उत्तरकुञ ships नहीं जारी करता इस घरव घमणनहें तरफ कि मैं तेजी से करा सकता हुं लेकिन मैं आपके सलेक्शन के लिए पढ़ा रहा हूं यहाँ परद्यान दिजेगा कि प्राथमिक अस्तर पर भासा की पार्ट पुस्थकों में किस तरह की रचनाओं को अस्थान दिया जा आप दें आड़ बच कर तीस मिनट से CDP की क्लास होगी जो प्रामरी अपर प्रामरी दोनों के लिए होगी जिसका लिंक आपको टेलीग्राम पर मिलेगा जहां पर आपको दुर्गेश सर्च करना है और इलनी भी दुर्गेश से जुणना है और वहां पर डिस्केप्शन उसक को भी कम लेकिन यहां पर कह रहा है अब आपका प्रशन ऐसी रचना जो बच्चों के परिवेश से जुड़ी ऐसी रचना जैसे आपने देखा होगा ट्रेन भी अगर चलती होती चुक ट्रेन कद्दो जी की चली बरात अगर पेड़ भी चलते होते ऐसे पाट को आपके ठीक है आगे बढ़ रहे हैं अगले प्रशन की तरफ यहां पर पत्र चुरुप से मुल्यों पाथ इसलिए यहां पर दिए कि प्रशन का उत्तर क्या होगा तीसरा या सीस का राइट एंसर होगा उनके परिवेश से जुड़ूने चाहिए यह मैंने पेड़ क्लासे पढ़ा कुवास्तों में सीटेट कौलिफाई करना है अगर आप चाहते हैं तो आप एक बार पेपर देकर बाहर निकलिएगा उसके बात देखिएगा आपको फास्ट पढ़ने का फायदा मिलता है क्यों कि जब सीटेट बैठते हैं हमें चार के चारो बिकल्प सही लगते हैं लेकि कि निकित में से कौन सा दूती भासा से चण का उद्यश नहीं है नहीं को ध्यांज पढ़िएगा नहीं आपके एक एक नंबर का महत्तों होता और सलेक्शन के लिए पॉइंट भी आपकी जरूत पढ़ेगी और इसलिए आप लोग अपना बेस्ट दीजिए क्योंकि रेस के गोड़े हैं कि सभी लोग फटावड बताएं इसमें नहीं बताने आपको है कि चलिए कि यहां पर क्या होगा यहां पर द्यान दीजेगा बोलने की चमता का अनुरूप लिखने की चमता का अभिकास ऐसा तो नहीं है कि जितना ते जो बोले उत्ता ते बच्चा लिख ले जितना ते जो बोले उत्ता ते जो पढ़ ले ऐसा तो होगा नहीं ठीक यह बात यहां पर गलत हो मतलब यहां पर क्या बोलने की छमता क्या अनुरूप लिखने की छमता यह दूती भास चलका उद्देश है बिभिन चेत्रों में इस्तिती में हिंदी की प्रयोक्तियों को समझने की योगता रखना यह भी इसका है लेकिन कंठस्त करना मैंने आपको बताया था ब्याकरण के नियम कंठस्त करना याद करना रटना दोहराना इन सभी तच्छ अगर आपके पास आ जाए तो तुरंद या दिएगा वह एंसी अप दोहजार पांच का एंसीआटी नसे दोहजार पांच क्लास में ने दिया है तो वहां पर इसका बिरोद करते हैं फिर क्या रहा है दैनिक कि अगरा पर लिखर अपके वीच से साल आपको दिखाई दे रहा होगा कि हिंदी भाळणा का मीुल्यांकान करते समय आप सबसे ज्यादा किस्य तो देंगे दिखें अब जब तक को नहीं समझेंगे कउनसा विकल्ब क्यूं sud hai यह जब तक नहीं समझेंगे क्यों अब पसके penser करना मुस्क्रीं होगा का कि एक बताये है अब रह्याओं के सुछ आप दें एक प्रस्ण आपका और बच्छा उसके बाद अगली स्टार्ट हो जाएगी यहां पर दिखिए एकदम आसान है कि भासा मुल्यांकन करते समय क्या बैक कर नहीं आपको नहीं देखना है निबन लिखने की योकिता नहीं देखना है का बेस अंदर नहीं देखना है आ अच्छा कैसे सीख रहा है जैसे मैं पढ़ा रहो मैं आपको सीखने मैं सिखाने आया हूँ मैं आपको यह नहीं बताने हो कितना प्रस्ण आपने किया मैं आपको रटाने नहीं आया हूँ मैं आपको केवल केवल सलेक्शन के लिए पढ़ाता हूँ लोग कहते सर आप तो ज मैं आगे बढ़ रहा हूँ यह आज का आखरी प्रस्ट न है और आपकी बीच आ चुका है यह क्लास यहाँ पर खतम होती है यह आखरी प्रस्ट न है और इसका उत्तर दीजेगा और यह दुर्गेश सरसाज करके टेलीग्राम पर जूड़ेगा जहाँ पर आपको सभी क्लास क वीडियो लेक्चर के लिए 63063-4367 पर जोड सकते हैं निकित में से कौन सा बच्चों की भासिक छमता के आकलन का सबसे उचित तरीका है जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं वे सभी लोग फटाफोट कमेंड करें यह आखरी प्रस्ट न है आज का जित्तों वीड कि सारे अट बचे सीडीपी क्लास होगी दिखें यहां पर संग्या सब्दों के दो उदान देजिए जब दो उदारन देने की बात करेगा तो आपको रठना पड़ेगा मैं कहा दूंगा संग्या के दो उदान देजिए तो बीना रट्य आप नहीं दे सकते माने यह तो गल ठीक है एक बात ठीक है एक बात आप आपको नाम लेने के बाद आपके दिमाग में चित्र बन जाए उसे संग्या कहते हैं क्या आप लोग कोई परिवासा पता थी संग्या किसे कहते हैं संग्या किसे कहते हैं अगर किसी चीज का नाम लेने के बाद आपके दिमाग में चित बना तो जब किसी भी सब्द का नाम लेने के बाद आपके दिमाग में चित्र बन जाए इसका मतलब क्या है वह संग्या है दुनिया कोई वस्तू घर दिवार गाड़ी मकान स्कूल बच्चे लगे विजारती टीबी जिसका नाम लेने के बाद आपके दिमाग में चित्र बन उसे हम संझ्या कहते हैं ठीक है ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद सभीका इसके बादioni पर दुद्रगश पर जुड़े रहे गा बहुत धन्यवाद सभीका फिर मिलते हैं कल आपकी पांच बज़े से जुनियरी क्लास होती है साइन्स और मैट पड़ागोगी की और साथ बज़े से आपकी संस्कित की क्लासे साथ 10 से चलेंगे लेकिन अभी एक दो दिन थोड़ा सा दिक्कत होगा उसके बाद श्टार्ट हो जाएगी राज साथ 10 बज़े से संस्कित ठीक है बहुत धन्यवाद बेस्ट आफ लग जय हिंद जय भारत सभी लोग वीडियो को लाइक करने के बाद अपन असाले जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका ठेंक्यू यह आपका बड़क्पन है ठीक है बाइबाइबाइब जय हिंद जय भारत बंदे मात्रम चलते हैं तब